विदेशों से खाद्य तेलों के आयात की गति सामान्य हो जाने से बंदरगाहों पर तथा पाइपलाइन में इसका स्टॉक घटने लगा है। सरकार ने बंदरगाह अधिकारियों के आयातित खाद्य तेलों की खेपों को जल्दी से जल्दी क्लियरेंस देने के लिए कहा है, ताकि घरेलू प्रभाग में इसकी आपूर्ति का नियमित प्रवाह जारी रह सके। खाद्य तेलों का घरेलू बाजार भाव पिछले कुछ महीनों से एक निश्चित सीमा में लगभग स्थिर बना हुआ है। उपलब्ध आंकड़ों के अनुसार 1 फरवरी 2024 को भारतीय बंदरगाहों पर 17.95 लाख टन एवं पाइपलाइन में 8.54 लाख टन खाद्य तेलों का स्टॉक मौजूद था, जबकि 1 जनवरी 2024 को इसकी मात्रा क्रमश 19.48 लाख टन एवं 9.49 लाख टन रही थी। इससे पूर्व 1 दिसंबर 2023 को बंदरगाहों पर 19.75 लाख टन तथा पाइपलाइन में 9.85 लाख टन खाद्य तेलों का स्टॉक उपलब्ध था। नवंबर के आरंभ में बंदरगाहों पर 20.64 लाख टन एवं पाइपलाइन में 10.75 लाख टन खाद्य तेल उपलब्ध था। इसी तरह 1 अक्टूबर 2023 को 21.59 लाख टन खाद्य तेल देश के विभिन्न बंदरगाहों पर तथा 14.67 लाख टन खाद्य तेल पाइपलाइन में मौजूद था। खाद्य तेलों का सर्वाधिक स्टॉक 1 सितंबर 2023 को दर्ज किया गया, जब विभिन्न बंदरगाहों पर यह 22.71 लाख टन तथा पाइपलाइन में 14.64 लाख टन पर पहुंचा। हालांकि इससे पूर्व अगस्त 2023 की शुरुआत में बंदरगाहों पर खाद्य तेलों का स्टॉक 23.36 लाख टन के शीर्ष स्तर पर पहुंचा था, मगर पाइपलाइन में 9.49 लाख टन ही मौजूद था। भारत में इंडोनेशिया, मलेशिया एवं थाईलैंड से crude पाम तेल, आरबीडी पामोलिन तथा crude पाम कर्नेल तेल, अर्जेंटीना एवं ब्राजील से crude सोयाबीन तेल तथा रूस, यूक्रेन एवं अर्जेंटीना से crude सूरजमुखी तेल का आयात किया जाता है। Bureau report, Market Times TV.